मेरे YouTube channel astro Naresh पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का धन्यवाद जिन्होंने पेज को सब्सक्राइब किया है, पेज के वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय भी भेज रहे हैं। दोस्तों, भविष्य जानने की जिज्ञासा हर व्यक्ति में होती है। हर व्यक्ति ये जानना चाहता है कि उसका आने वाला समय कैसा रहेगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्हें अपनी सही राशि के बारे में पता नहीं होता, इसलिए वो कंफ्यूज रहते हैं। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि या तो उनकी जन्म पत्रिका जो जन्म के समय बनाई गई है या गुम गई है, या जब उनका जन्म हुआ है उस समय जन्म पत्रिका बनाई नहीं जा सकी, इसलिए उन्हें अपनी सही राशि का नहीं पता है। तो आज हम आपको बताएंगे, यदि आपका नाम एम से शुरू होता है, यानी कि एम से शुरू होने वाले मोनू, मुकेश, मीना, इन सारे नामों का जो राशिफल, जो जो राशि बनती है वो सिंह राशि बनती है। ये लोग सिंह राशि के तहत आने वाले मघा नक्षत्र में पैदा हुए हैं। मघा नक्षत्र के चारों चरणों में एम शब्द आता है, तो एम शब्द वाले जितने भी जातक हैं वो सिंह राशि के जातक हैं। आगे हम बताएंगे सिंह राशि के जातकों की नेचर क्या होती है और सिंह राशि के जातकों का 2024 कैसा रहेगा। तो जो सिंह राशि के जातक होते हैं, सबसे पहले ये नेचर देखनी पड़ेगी कि सिंह राशि है क्या। सिंह राशि जब आप देखते हैं तो नाम से ही पता लगता है कि सिंह है, ये शेर है, ये बहुत जोशीले होते हैं, ये फायरी साइन है। सिंह राशि इकलौती राशि है सूर्य की, और सूर्य एक ही राशि के स्वामी है, वो है सिंह राशि। ये स्थिर साइन होता है, थोड़ा सा एरोगेंस होता है क्योंकि सूर्य की राशि है, सूर्य कालपुरुष की कुंडली में पंचम के स्वामी हो जाते हैं, तो ये थोड़े से जो है वो अग्रेसिव नेचर वाले लोग होते हैं, अपनी ज़्यादा मनाना चाहते हैं। इनको लगता है कि जो बात इन्होंने कह दी है वो बात सही है। जब एक बात पर टिक जाते हैं तो टिक जाते हैं। ये बहुत अच्छे दोस्त साबित होते हैं, बहुत अच्छे प्रेमी भी साबित होते हैं, क्योंकि चंद्रमा जब फिक्स साइन में आ जाता है, एक धारणा बन गई तो धारणा टूटती नहीं है। कमजोरी इनकी यह है कि एरोगेंस में बहुत ज़्यादा कुछ गवा बैठते हैं। मजबूती यह है कि ये शेर की तरह स्टैंड लेकर खड़े हो जाते हैं, फिर कोई भी चाहे आ जाए सामने, फिर दोस्त ये बहुत अच्छे साबित होते हैं। तो ये सिंह राशि की खूबी और कमजोरी होती है। आगे देखते हैं 2024 इनका कैसा रहेगा। तो ये जानते हैं कि 2024 में सिंह राशि के जातकों के लिए कारोबार कैसा रहेगा, उनकी नौकरी कैसी रहेगी, उनकी आय कैसी रहेगी, उनका धन जो है वो कैसा रहेगा, उनकी हेल्थ कैसी रहेगी, रिलेशनशिप कैसी रहेगी और स्टूडेंट्स के लिए उनकी स्टडीज़ कैसी रहेंगी, इस पर चर्चा करेंगे। ये जो कुंडली आप लगी हुई देख रहे हैं ये सिंह राशि की कुंडली है और ये एक जनवरी के दिन की कुंडली है। तो सबसे पहले कुछ डेट्स हैं इंपॉर्टेंट, वो डेट आपके लिए नोट करना जरूरी है क्योंकि चार महीने ऐसे हैं आपके 2024 में जो आपके लिए बहुत अच्छे होने जा रहे हैं। अब इस कुंडली में देखेंगे तो सूर्य यहाँ पर पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। सूर्य जैसे ही 14 जनवरी को यहाँ पर आएंगे, जिस दिन मकर संक्रांति होती है, वो आपके लिए एक महीना अगला शुभ हो जाएगा, यानी कि 14 जनवरी से लेकर 14 फरवरी तक का महीना आपके लिए शुभ है। यहाँ से सूर्य आगे जब जाएंगे, क्योंकि छठे भाव का सूर्य का गोचर शुभ होता है, यहाँ पर जब सूर्य आएंगे तो 15 मई के आसपास का समय होगा। 15 मई से लेकर 15 जुलाई, यानी कि सूर्य इस भाव में गोचर करे तो भी शुभ गोचर में है, यहाँ पर गोचर करें तो भी शुभ गोचर में है। यहाँ से 15 जून से 15 जुलाई तक रहते हैं नॉर्मली, और यहाँ पर 15 मई से 15 जून तक, यानी कि पहला जो अच्छा समय है आपके लिए 15 जनवरी से लेकर लगभग 15 फरवरी, आप बोल सकते हैं मकर संक्रांति 14 को होती है, 14 से लेकर और फिर 15 मई से लेकर आगे यहाँ पर 17 जुलाई के आसपास सूर्य जो है यहाँ पर कर्क राशि में प्रवेश करते हैं। तो 17 जुलाई तक का समय अच्छा है। इसके बाद सूर्य का तीसरे भाव का गोचर अच्छा होता है। यहाँ पर सूर्य आएंगे लगभग 15 अक्टूबर के आसपास, 15 या 16 अक्टूबर को सूर्य आएंगे और 15 नवंबर तक का समय आपके लिए अच्छा रहेगा। ये संक्रांति के दिन पर डिपेंड करती है सूर्य की मूवमेंट, एक दिन आगे भी हो सकता है, एक दिन पीछे भी हो सकता है। तो लार्जली जो समय है 15 मई से लेकर 15 जुलाई दो महीने, पंद्रह चौदह जनवरी से लेकर 15 फरवरी फिर एक महीना, और यहाँ से 15 अक्टूबर से लेकर 15 नवंबर तक का महीना आपके लिए शुभ रहेगा। इन चार महीनों में आप कोई भी अच्छा काम करना चाहते हैं, कुछ भी अपने करियर से रिलेटेड कोई स्टेप लेना चाहते हैं, कुछ रिलेशनशिप को लेकर कुछ करना चाहते हैं, तो ये चीज़ें आपके लिए जो है वो आपको बेटर फल देंगी। सूर्य इसलिए माना जाता है गोचर में अच्छा और उसकी गणना इसलिए की जाती है क्योंकि सूर्य, यदि आपका लगन कुंडली देखते हैं तो लगन का कारक ग्रह सूर्य होता है, सबसे पहली चीज़। दूसरा, करियर का कारक ग्रह सूर्य होता है, आपके स्वास्थ्य का कारक ग्रह सूर्य होता है। तो सूर्य जो है वो तीन तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं जो लाइफ के, उनका कारक होता है इसलिए। और सूर्य ही ऐसा ग्रह है जो हर महीने राशि बदलता है और उसका इंपैक्ट हम सबके ऊपर पड़ता है। तो सिंह राशि के जातकों के लिए वो जो चार महीने हैं वो नोट रखिएगा, वो चार महीने आपके लिए बहुत बेहतरीन रहने वाले हैं। इन चार महीनों में कोई भी आप काम कर सकते हैं। आगे बताएंगे कि आपको कहाँ कहाँ आपको कैसा कैसा फल मिलेगा। तो ये फिलहाल यहाँ पर रखेंगे इसको, सूर्य को इसी राशि में रखेंगे। ये पहली जनवरी की कुंडली है। तो केतु जो है वो अष्टम भाव में, दूसरे भाव में गोचर कर रहे होंगे जब, जब दिन आपका साल शुरू होगा। शुक्र और बुध चौथे भाव में गोचर कर रहे होंगे। ये दोनों ही खैर शुभ गोचर में रहेंगे साल की शुरुआत में। और मंगल और सूर्य जो है वो आपके पंचम में रहेंगे। लग्नेश का पंचम में जाना, सूर्य के साथ जाना, मंगल के साथ जाना, ये केंद्र त्रिकोण राजयोग की फॉर्मेशन कर रहा है। ये पहले दिन की कुंडली बहुत अच्छी है क्योंकि मंगल इस कुंडली में योगाकारक ग्रह होकर अपने मित्र ग्रह सूर्य और लग्नेश सूर्य के साथ बैठा है, तो ये अच्छी फॉर्मेशन हो गई साल के पहले दिन में। शनि यहाँ पर सप्तम में है, ये गोचर अच्छा नहीं माना जाता सप्तम का, और राहु अष्टम में अच्छे नहीं है, और गुरु जो है वो आपकी कुंडली में भाग्य स्थान में अच्छे गोचर में है। यानी कि हम पहले दिन का एनालिसिस करते हैं आपकी कुंडली में, तो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि नौ ग्रह आपके लिए शुभ गोचर में चल रहे हैं। नौ में से पांच ग्रह आपके लिए शुभ गोचर में चल रहे हैं। तो मान मान सक, मान के चलिए कि शुरुआत अच्छी है। यहाँ पर अब कर्म भाव जो है उसके स्वामी शुक्र बनते हैं और शुक्र पहले ही दिन शुभ गोचर में है और अपने भाव को देख रहे हैं। यानी कि जब आप काम की शुरुआत करेंगे, साल की शुरुआत करेंगे, तो आपके लिए कारोबारी स्थितियां बेटर रहेंगी। हम साल की शुरुआत के हिसाब से चलें तो कारोबारी स्थितियां बेटर रहेंगी। गुरु की दृष्टि यहां पर हमेशा रहेगी अगले चार महीने। गुरु यहां पर रहेंगे तीस अप्रैल तक और आगे बाद में आगे आ जाएंगे।
जब यहाँ पर दृष्टि रहेगी तो आप पॉजिटिविटी फील करेंगे। पहले चार महीने गुरु का गोचर आपके लिए काफी शुभ चल रहा है और आपको इसका अच्छा फायदा मिलेगा। आय स्थान का स्वामी जो है बुध है आपकी कुंडली में, और धन भाव का स्वामी भी बुध है। तो यहाँ पर बुध चंद्रमा से चौथे भाव में शुभ गोचर में है और केंद्र में बैठा हुआ है कर्म स्थान के स्वामी के साथ। कर्म स्थान के स्वामी और आय स्थान के स्वामी की चौथे भाव में युति जो सुख स्थान होता है, ये अच्छी स्थिति है। यहाँ पर कोई भी बहुत ज्यादा पाप प्रभाव नहीं जा रहा, सिर्फ राहु इस भाव को जरूर देख रहे हैं, लेकिन शनि केतु का इसके ऊपर असर नहीं जा रहा, मंगल का इसके ऊपर असर नहीं जा रहा, हालांकि शनि जरूर देख रहे हैं इस भाव को। तो दो ग्रहों का प्रभाव जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद कारोबारी स्थितियां और आय की स्थिति आपके लिए अच्छी रहेगी, क्योंकि गुरु भाग्य स्थान में रहकर भाग्य स्थान के कारक भी हैं, धन के कारक भी होते हैं। आय भाव और धन भाव के कारक गुरु होकर चंद्रमा को देख रहे हैं, तो निश्चित तौर पर आपके लिए पहले चार महीने जो है वो स्थिति कारोबारी लिहाज से, नौकरी के लिहाज से, आय के लिहाज से काफ़ी अच्छी रहने वाली है। आप पहले चार महीने काफ़ी एंजॉय करेंगे अपने काम को, अपने कारोबार को, और आप देखेंगे कि इसमें ग्रोथ हो रही है। आगे बात करेंगे रिलेशनशिप आपका कैसा रहेगा। तो गुरु जो है वो यहाँ पर हैं और गुरु के नाइन्थ भाव में होने का मतलब है कि इसने पंचम भाव को एक्टिवेट किया हुआ है। पंचम में यहाँ पर गुरु की धनु राशि है अपनी, ये मूल त्रिकोण राशि होती है गुरु की। तो पंचम भाव क्या है? पंचम भाव रिलेशनशिप का भाव होता है, निश्चल प्रेम यहीं से देखा जाता है। यानी कि यदि आप सिंगल हैं तो 2024 के पहले चार महीने बड़े इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। इन चार महीनों में आपकी लाइफ में कोई आ सकता है, आपकी मर्जी से आ सकता है, यानी कि आपकी साथ किसी के साथ अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, आप उसके साथ बात करें तो हो सकता है सामने वाला आपका प्रपोजल एक्सेप्ट करे। अगर ऐसी बात नहीं है, घर वाले कोई देख रहे हैं तो घर वाले भी यदि कोई देख रहे हैं तो वहां पर भी हो सकता है कि आपका रिश्ता हो जाए। सिंगल्स के लिए अच्छी खबर है। सिंगल्स के लिए वैसे भी लगन का स्वामी पंचम में, गुरु की दृष्टि पंचमेश पंचम के ऊपर भी और लगन के ऊपर भी, तो ये स्थिति एक तरीके से अच्छी है और शादी होने का योग भी बनता है 2024 में। यानी कि सिंह राशि के जातक जिनकी शादी नहीं हुई है उनकी शादी हो सकती है। तो ये एक अच्छी जानकारी है आपके लिए, उन सिंगल्स के लिए, सिंह राशि के जातकों के लिए जो लड़की की तलाश कर रहे हैं, अपने लिए लड़के पार्टनर की तलाश कर रहे हैं। शनि यहाँ पर सप्तम भाव में है। सप्तम भाव आपकी कुंडली में मैरिज का भाव होता है, यानी कि जो मैरिड लोग हैं वहां पर शनि की स्थिति जो है यहाँ पर होना कोई बहुत ज़्यादा अच्छी पोजीशन नहीं होती, लेकिन जब शनि यहाँ इस भाव में आ जाते हैं तो यहाँ पर दिग्बली हो जाते हैं, इस भाव को मजबूत कर देते हैं। हो सकता है कि पार्टनर की हेल्थ को लेकर कुछ इशू हो, बाकी इस भाव के ऊपर कहीं पर भी आप देखिए, इस भाव के ऊपर कोई भी पाप प्रभाव, पाप ग्रह प्रभाव नहीं दे रहा। ना तो राहु का प्रभाव यहाँ पर जाएगा, ना केतु का प्रभाव यहाँ पर जाएगा, ना मंगल का प्रभाव यहाँ पर जाएगा। हालांकि मंगल गोचर में आगे जरूर आएंगे शनि के साथ, तो वो एक 45 दिन का पीरियड होगा जब आपको थोड़ा सा आप मीन सावधानी के साथ काम लेना पड़ेगा जब शनि मंगल यहाँ पर दोनों इकट्ठे हो जाएंगे। मैरिड लोगों के लिए वो 45 दिन थोड़े से परेशानी वाले हो सकते हैं। ये रफली यहाँ पर मंगल चल रहे हैं, 45 दिन के बाद यहाँ पहुँचेंगे और इसके 45 दिन बाद यानी कि रफली मार्च के आसपास का महीना होगा जब मंगल और शनि के आस की आपस में यहाँ पर युति बनेगी। वो समय आपके लिए अप्रैल मई के बीच का समय मैरिड लोगों के लिए थोड़ा सा कष्टकारी हो सकता है, थोड़ा सा कंफ्लिक्ट वाला हो सकता है। वो इसलिए क्योंकि केतु जो है वो कुटुंब भाव यानी कि फैमिली वाले भाव में गोचर कर रहे हैं। मंगल यहाँ पर आएंगे तो इस भाव को दृष्टि देंगे, आपकी वाणी में एग्रेशन आएगा, वहां पर चीज़ें आपके साथ बिगड़ सकती हैं, वहां पर आपको सावधान रहने की जरूरत पड़ेगी सिंह राशि के जातकों को। अदरवाइज कोई बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी दिक्कत नहीं आएगी। मंगल का गोचर हाँ थोड़ा सा ज़रूर डिस्टर्ब कर सकता है, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। सिंगल्स के लिए शादी के दरवाजे खुल सकते हैं और पार्टनर लाइफ में कोई नया आ सकता है। ये सिंह राशि के जातकों के लिए रिलेशनशिप वाली स्थिति रहेगी। यदि हम बात करें आपकी हेल्थ की, तो हेल्थ छठे भाव से आती है। छठे भाव में पंद्रह तारीख को ही सूर्य आ जाएंगे, यहाँ पर चौदह जनवरी को सूर्य आ जाएंगे और यहाँ पर हेल्थ के कारक ग्रह जो हैं सूर्य यहीं पर होंगे, ये शुभ गोचर में होंगे, तो आपके लिए शुरुआत साल की हेल्थ के लिहाज से अच्छी रहेगी। अदरवाइज छठे भाव का स्वामी शनि है और शनि साल की शुरुआत में किसी भी पाप प्रभाव में नहीं है, तो पाप प्रभाव में ना होने का मतलब है कि स्वास्थ्य ओवरऑल अच्छा रहेगा और शनि शनि पूरा साल यहीं पर रहेंगे, शनि यहाँ से हटेंगे नहीं, दो हज़ार पूरा 2024 शनि यहीं पर रहेंगे। इसका मतलब है कि स्वास्थ्य को लेकर कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। गुरु यहाँ पर आ जाएंगे अप्रैल में, तीस अप्रैल को यहाँ पर गोचर होगा। ये उन लोगों के लिए अच्छा होगा जिन्हें बीमारी ऑलरेडी है, जिन्हें ऑलरेडी समस्या है कोई ना कोई, तो गुरु की दृष्टि यहाँ पर आएगी अप्रैल के बाद। ये छठा भाव है, रोगऋण शत्रु का भाव, जहां पर गुरु आकर हीलिंग करेंगे। हो सकता है कि कुछ ना कुछ लोगों को बीमारी से मुक्ति मिले, कुछ को कर्ज से मुक्ति मिले, और लिटिगेशन जिनके मुकदमे चल रहे हैं उनको दो तीस मई दो तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बाद राहत मिल सकती है। ऐसे लोग जिनके पास काम नहीं है, जो नया काम ढूंढ रहे हैं या करना चाहते हैं, जिनकी पहली जॉब जिनको चाहिए, जो स्टडी पूरी करके निकलेंगे अप्रैल के बाद, वहां पर गुरु की दृष्टि इस भाव के ऊपर उन्हें नई नौकरी जॉब नई नौकरी देने में भी मदद करेगी। तो गुरु का गोचर जो होगा वो आपके लिए, हालांकि दसवें भाव में गुरु का गोचर अच्छा नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद गुरु की दृष्टि हमेशा फलदायी होती है। गुरु इस भाव को देखेंगे सीधा सातवीं दृष्टि से, तो माँ की सेहत को भी ठीक रखेंगे, आपकी नई प्रॉपर्टी बन सकती है सिंह राशि के जातकों के लिए। अप्रैल के बाद आठ महीने साल के ऐसे हैं जब नई प्रॉपर्टी ले सकते हैं, नई कार ले सकते हैं, नए एसेट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। ये आपके लिए गुरु के गोचर का प्रभाव रहेगा 2024 में।
आगे बात करेंगे स्टूडेंट्स की। स्टूडेंट्स के लिए समय कैसा रहेगा? तो साल की शुरुआत में बुध चौथे भाव में शुभ गोचर में, बुध एकेडमिक कार जो है वो education के कारक ग्रह हैं और गुरु यहाँ पर पंचम में, पंचम से गुरु नौवीं दृष्टि से पंचम को देखेंगे, ये हायर education का भाव है, इसको एक्टिवेट करेंगे। पहले चार महीने हायर education के जो स्टूडेंट्स हैं उनका समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है और आपको जो है जिस भी आगे कॉलेज में एडमिशन चाहेंगे या आपके एग्ज़ाम्स होंगे तो मार्च अप्रैल में जो एग्ज़ाम होते हैं स्टूडेंट्स के नॉर्मली वो अच्छे जाएंगे सिंह राशि के जातकों के लिए। डिटर्मिनेशन के साथ काम लीजिएगा आपकी कुंडली में, क्योंकि आप ये जो सिंह राशि है ये स्थिर राशि है, ये फिक्स साइन है। तो यदि आप एक बार कोई चीज़ डिटरमिन कर लेते हैं तो उसको पूरा ज़रूर करते हैं। तो कोशिश करिए कि साल की शुरुआत में ये रेजोल्यूशन लेना कि हमने अच्छे मार्क्स लेकर पास होना है, तो आप निश्चित तौर पर उस, जो है वो उसको कर पाएंगे, क्योंकि गुरु की जो है वो दृष्टि यहाँ पर रहेगी और बुध भी आपके लिए शुभ गोचर में रहेंगे साल की शुरुआत में, तो आपको उसका अच्छा फल मिलेगा। वैसे भी आय स्थान और धन स्थान के स्वामी का केंद्र में जाकर शुक्र के साथ जाना विपुल धन योग बनाता है, तो ये आपके लिए अच्छी स्थिति है। तो आ, कुल मिलाकर यदि हम देखें सिंह राशि के जातकों के लिए, चूंकि पहले दिन पांच ग्रह आपके फेवर में आ गए हैं, गुरु का गोचर आपके लिए शुभ चल रहा है, गुरु आगे जाकर भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं होंगे, सूर्य मंगल आपके लिए शुभ चल रहे हैं, तो आपका 2024 मोटे तौर पर अच्छा जाएगा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, जो पीरियड मैंने वो बताया है आपको मंगल शनि की युति वाला, जब यहाँ पर बनेगी तो वहाँ पर दिक्कत ज़रूर आ सकती है, वहाँ पर मैरिड लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। अदरवाइज 2024 सिंह राशि के जातकों के लिए काफ़ी अच्छे परिणाम लेकर आएगा। तो ये सिंह राशि के जातकों के लिए 2024 का राशिफल है। ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर जरूर करिए, पेज को Subscribe जरूर करिए। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।